नमस्कार दोस्तो मैं आपकी दोस्त मोनिका पज़ापती स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल इंडिया ओनलाइन में दोस्तो आज बात करते हैं लोकडाउन के समय कैसे आया दुनिया में बदलाओ उस पर उससे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत बूले बेल आइकन जरूर किलिक करें दोस्तो लोकडाउन के समय आया दुनिया में चमतकारी बदलाओ बदल गई धर्ती की तस्वीरें देखने को मिले हैं कुछ अद्बुद न जारें कोरोना वाइरस की वज़े से देश भर में लोकडाउन है लोगों को परेशानिया भी हो रही है लोकडाउन की वज़े से कुछ ऐसे चमतकारी बदलाव देखने को मिले हैं जो शायद हमारी जनरेशन कभी नहीं देख पाती लोकडाउन की वज़े से बड़ी-बड़ी फैक्टरियों और कानखानों सब बंद कर दिये गए हैं इस बंद की वज़े से ना धर्ती, ना हवा, ना ही पानी परदूशित हो रहा है लेकिन सब कुछ बंद होने की वज़े से परियावरं को रहत हैं दोस्तों, दुनिया भर से ऐसी तस्वीरे आ रही हैं जिसमें आसमान साफ, नदिया साफ सड़के खाली दिख रही हैं आईए देखे अद्बुत्न चारे यमना हुई साफ दिल्ली के हर चुनाव में राजनीति मुद्दा बनने वाली यमना नदी इससे पहले इतनी साफ कभी नहीं देखी गई इसकी सफाई के लिए राज्जे और केन सरकारों की ओड़ से करोडों रुपे खर्च किये जाने के बावजूत यमना की स्थिति में आशा के अनुरूप सुधार नहीं दिखा वही अब साफ होती यमना के फोटो और वीडियो को लोग अपने सोशल मेडिया प्लैटफॉम पर सेयर करने लगे है यमना के साथ साथ गंगा भी हुई निर्मल आपको बता दें कि कई प्रियावरन वादो के अनुसार ओधुगिक काईयो का कच्रा नहीं गिरने से अब यमना के साथ साथ गंगा भी निर्मल हो रही है केंद्री पर्दूशन यंतरन बोर्ड ने अभी जो गंगा नदी की गुणवत्ता है उसे नहाने के साथ ही वन्ने जीव और मत्से पालन के लिए फिट बताया गया है डाउन की वज़े से धर्टी के वातावरन को बहुत जादा फायदा मिल रहा है हवा की क्वालिटी में भी 60 पर्ट की शुद्धी पाई गई है धर्टी के उपर ओजोन लेयर में जो जहरिली हवा से छेद हुआ था वह भी अब भढ़ने लगा है साइन्टिस्ट का कहनाएं कि यह सब देख कर विस्वास नहीं हो रहा कि हमारा वातावरन इतनी जल्दी ठीक हो रहा है पंजाब से दिखने लगे हिमाचल के पहाड लोगडाउन की वज़े से हवा भी बहुत साफ हुई है इसका सब वुत हिमाचल से सटे हिमाल्य के बरफिले पहाड है जो पंजाब से अब दिखने लगे हैं यह बहाड पंजाब में 1995 के बाद से अब 2020 में फिर से देखने शुरू होए है धर्टी में पानी का लेवल बहुत कम हो रहा था जिससे पूरा विश्व चिंतित था अब सिर्फ दो हफ्तों के लोकडाउन के बाद से धर्टी में पानी का इस्तर फिर से बढ़ने लगा है विग्यानिकों का कहना है कि पूरे विश्व में लोकडाउन की वज़े से धर्टी का दूसरा जनम हो रहा है जानवरों का हो रहा है तेजी से विकास कुछ शोदकरताओंने खोज करते हुए यह पता लगाया है कि जानवर पहले से ज़्यादा विक्सित और स्वस्थ हो रहे है वातवरण में सुद्धी आने की वज़े से पक्षियों में बहुत तेजी से बद्ला हो रहे है वे पहले से ज़्यादा खुश और स्वस्थ लगने लगे है जानवरों के मनने का आकड़ा फिर भी काफी कम हो गया है दोस्तों गिरे हैं पर हारे नहीं हैं घर पर रहें शुरक्षित रहें आपका इस आर्टिकल पर क्या विचार हैं आप हमें कमेंट बोक्स में जवाब दे सकते हैं और पसंद आए तो इस पोस्ट को लाइक करें और अपने दोस्तों के शाथ सेर करना ना भूलें इंडिया उनलाइन लाइक, सेर, सब्सक्राइब, दा पावर ओन यूर साइट